दबाए इस लाल करण के बटन को हमारा चैनल सबस्क्राइब करने लम्हारा दिस्कोवर्विंध YOURself को और दबाए इस घंटे को हमारा वीडियो सबसे पहले देखने कि लिए तो सबसे नीचे का जो है वो सही होगा सभी पासवर्ड नियमित रूप से बदले जाते हैं तो आपको बराबर अपना पासवर्ड बदलते रहना चाहिए इससे आपकी एकाउंट की प्रेवैसी मजबूत होगी नेक्स्ट के चलेंज हमारा 412 नमबर है क्या है कि आप स्कीन पर परदर्शी तस्वीर का संदर्ब लें यह वो अप्लिकेशन है जिनका उप्योग डैस के लिए कर सकते हैं तो हम वेब पेजिस को देखने के लिए इनका उप्योग कर सकते हैं इसे नेक्स्ट के चलेंज हमारा है कि 413 नमॉर की आप मित्रलेंड का उप्योग करके आपका computer एकसेस करना चाहता है वह उस computer का नाम जानना जाता है जिसपर आप काम कर रहे हैं आप control पर करके computer का नाम जानने के लिए किन गती वीदियों का अनुसरन करेंगे कहने का मतलब इनका यह है कि हमको computer का जो है प्रोपर्टी जाचना है तो किस तरह से हम करेंगे तो सबसे पहले हम start बड़न पर click करेंगे फिर यहाँ पर मारे पास control panel का option है उसके बाद हम यहाँ पर दिखी system का option है पहले वाले कॉलम में तो यहाँ पर system पर click कर देंगे इस तरह से हम computer का नाम और computer में लगी सारी processor की जानकारी हम ले पाएंगे नेक्स्ट के चलेंज हमारा 414 नमर है क्या है कि आप paint application में एक कलाकरती बनाई है आप इस कलाकरती का उपयोग अपने desktop wallpaper के रूप में करना चाहते है आप दीवी bitmap तस्वीर को tile format में wallpaper के रूप में कैसे set करेंगे तो काफी आसान है सबसे पहले हम file पर click करेंगे file tap पर click करने के बाद हमें यहाँ पर मिलते है set as desktop background इस पर click करने के बाद यहाँ पर file format है यानि कहने का मतलब कि छोटा छोटा वो हमारे skin पर दिखेगा तो simply हम इस पर click करेंगे इस तरह से यह है जो है हमारा paint जो की एक bitmap में था वह desktop background बन जाएगा next का challenge हमारा 415 नमबर है आप paint application में बनाई गई एक तस्वीर को wordpad document में copy करना चाहते है टास्क बार में minimize दीवी तस्वीर को आप wordpad document में कैसे copy करेंगे तो काफी आसान है सबसे पहले हम यहाँ पर select वाले option पर click करके सारे जो है जो भी इसका content इसको हम select करेंगे तो अब यहाँ पर मार पास copies का option जो है वह हाइलाइट हो गया है तो हम copy पर click करेंगे कोपी बीकलिक करने के बाद हम यहाँ पर नीचे wordpad का जो option है इस पर click करेंगे और यहाँ पर paste का option है सिंप्ली इस पर click कर देंगे तो यह हमारा वह content उससे copy हो करके wordpad में paste हो जाएगा रहे डाटा को संग्रहित करने के लिए की गई है तो यह कहना इनका सही है इंटरप्राइज स्टोरे सिस्टम में परियोग करने के लिए उचित दिवाइस है कौन सा है तो फाइल सर्वर्स एक्ष्ट के चलेंज हमारे 418 नमबर है क्या है कि नर्यस अजंता की गुफाये जा आने वाली रास्ता से वह वहां पहुचना चाहता है तो गूगल मैप्स की तो यहां पर ड्राइविंग जब सब्द आ गया है तो आपको थोड़ा सा यहां पर देखिए सिक्वेस को जाना होगा तो सबसे पहले वह यहां पर डायरेक्षन पर क्लिक करेंगा उसके बात वह ट्रेन तो नहीं चला रहा होगा नहीं वो पैदल चल रहा तो यहां पर दिखे एक जो है हमारा 4-wheel ad यानि कि कार का एक सेम्बल बनावा है सिंप्लिस कार पर किलिक करेंगे इस पर किलिक करने के साथ है हमारा टेक जोड़ने की बात तो यहां पर प्लस वाले निसान पर किलिक कर देंगे इस तरह से एक लेयर अमारा ब्लेंक लेयर जुड़ जाएगा नेक्स टेकर चलेंज 420 नमबर और यह इस सेसन का लास्ट टेकर चलेंज है कि राकेश ट्वालेट सर्टिफिकेट के लिए अपलाए करना चाहता है उसे के लिए उसे कौन से चड़नों का पलन करना चाहिए तो यहां पर देख रहे हैं के चलेंज भी आपका सॉल्व हुआ अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लेगी तो करें लाइक करें कॉमेंट करें और दोस्तों के साथ से हर केरें जय हिंद जय भारत